हेलो व्यूअर्स, मैं हूं आतिफा काजी और Daily PCS GK के आज के एपिसोड में आपका स्वागत है। तो शुरुआत करेंगे अभ्यास प्रश्न से। हमने आपसे पूछा था, केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण की स्थापना किस अधिनियम के द्वारा की गई थी? आपके ऑप्शंस थे ए वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, बी जैव विविधता अधिनियम 2002, सी पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 या फिर डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन ए। दरअसल हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण की उनतालीसवीं बैठक राष्ट्रीय प्राणी उद्यान नई दिल्ली में आयोजित की गई। केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण या संक्षिप्त में सी जेड ए पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत एक वैधानिक निकाय है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयानवे में भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 में एक संशोधन के माध्यम से की गई थी, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। इसका उद्देश्य भारतीय चिड़ियाघरों के कामकाज की निगरानी करना और पृथक उपायों के माध्यम से वन्यजीव संरक्षण रणनीतियों को सहायता प्रदान करना है। इसकी अध्यक्षता केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री के द्वारा की जाती है और इसमें कुल 10 सदस्य और एक सदस्य सचिव शामिल होता है। सी जेड ए का मार्गदर्शक उद्देश्य भारतीय चिड़ियाघरों में बंद जानवरों के आवास, रखरखाव और स्वास्थ्य देखभाल के लिए सर्वोत्तम प्रथाओं को सुनिश्चित करना है। वर्तमान में ये एक सौ सैंतालीस चिड़ियाघरों को मान्यता देता है। चिड़ियाघर संरक्षण, जागरूकता, दुर्लभ जीवों का प्रदर्शन, बचाव और पुनर्वास तथा संकटग्रस्त प्रजातियों के संरक्षण प्रजनन कार्यक्रमों से लेकर कई अन्य कार्य पूरा करते हैं। आइए अब शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। तो हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क का सदस्य नहीं है? ए चीन, बी भारत, सी दक्षिण कोरिया या फिर डी ऑस्ट्रेलिया। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए। हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका ने टोक्यो में आयोजित क्वाड शिखर बैठक में इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क या संक्षिप्त में I P E F के गठन की घोषणा की है। गौरतलब है कि क्वाड समूह के चारों देश भारत, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया तथा दक्षिण कोरिया, न्यूजीलैंड, फिजी और आसियान के 10 सदस्य देशों में से 7 देश हिंद प्रशांत आर्थिक ढांचा यानी I P E F के सदस्य हैं। चीन इस फ्रेमवर्क का भाग नहीं है, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। I P E F के 4 स्तंभ हैं। इनमें शामिल है आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन, स्वच्छ ऊर्जा, डिकार्बनाइजेशन और बुनियादी ढांचा, कराधान और भ्रष्टाचार रोधी और निष्पक्ष और लचीला व्यापार। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किसके द्वारा डिजिटल भुगतान सूचकांक यानी डी पी आई जारी किया जाता है? नीति आयोग, वित्त मंत्रालय, भारतीय रिजर्व बैंक या फिर भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, भारतीय रिजर्व बैंक। हाल ही में आरबीआई ने डिजिटल भुगतान सूचकांक यानी आरबीआई डीपीआई के आंकड़ों को जारी किया है, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। सूचकांक में देश भर में डिजिटल भुगतान को तेजी से अपनाने और व्यापक पहुंच बनाने के संकेत देते हुए महत्वपूर्ण वृद्धि को प्रदर्शित किया गया है। ये सूचकांक देश भर में भुगतानों के डिजिटलीकरण की सीमा को दर्शाता है। इसे अर्धवार्षिक रूप से प्रकाशित किया जाता है। इस सूचकांक के लिए 2018 को आधार वर्ष के रूप में और स्कोर को 100 के रूप में निर्धारित किया गया है। आरबीआई के अन्य रिपोर्ट्स में शामिल है उपभोक्ता विश्वास सर्वेक्षण, वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट, मौद्रिक नीति रिपोर्ट, विदेशी मुद्रा भंडार रिपोर्ट आदि। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ऊर्जा और संसाधन संस्थान यानी TERI के संदर्भ में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। ए, इसकी स्थापना वर्ष 2005 में की गई थी। बी, ये गृह मंत्रालय के अधीन कार्यरत एक वैधानिक निकाय है। सी, इसे पूर्व में टाटा ऊर्जा अनुसंधान संस्थान के नाम से जाना जाता था। या फिर डी, इसका प्रमुख भारत का केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। हाल ही में ऊर्जा एवं संसाधन संस्थान यानी TERI ने भारत के डीकार्बनाइजेशन लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु व्यावहारिक मार्ग के लिए एक रोड मैप जारी किया है। TERI यानी ऊर्जा एवं संसाधन संस्थान भारत और दक्षिणी विश्व के सतत विकास हेतु अनुसंधान करने के लिए समर्पित एक गैर लाभकारी अनुसंधान संस्थान है। इसकी स्थापना वर्ष 1974 में टाटा ऊर्जा अनुसंधान संस्थान के नाम से की गई थी। वर्ष 2003 में इसका नाम परिवर्तित कर ऊर्जा और संसाधन संस्थान कर दिया गया, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। किसी भी संपूर्ण भवन निर्माण के लिए भारत की राष्ट्रीय रेटिंग प्रणाली गृह रेटिंग को TERI द्वारा नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के साथ संयुक्त रूप से विकसित किया गया था। चलिए रुख करते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रतिवर्ष Earth overshoot day की तारीख की घोषणा किसके द्वारा की जाती है? ए, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO, B, प्रकृति संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ यानी IUCN, C, global footprint network या फिर डी, ऊर्जा एवं संसाधन संस्थान यानी TERI। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी। दरअसल Earth overshoot day की अवधारणा पहली बार UK think tank New Economics Foundation के एंड्रयू सिम्स द्वारा प्रस्तुत की गई थी, जिसने वर्ष 2006 में Global Footprint Network के साथ मिलकर पहला ग्लोबल Earth overshoot day अभियान को शुरू किया था। इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। ये दिवस प्रतिवर्ष उस तारीख को चिन्हित करता है जब हम पृथ्वी द्वारा पूरे साल के लिए उपलब्ध कराए गए समस्त संसाधनों का उपभोग कर चुके होते हैं। Earth overshoot day की गणना ग्रह की जैव क्षमता यानी उस वर्ष पृथ्वी द्वारा उत्पन्न पारिस्थितिक संसाधनों की मात्रा को मनुष्यों के पारिस्थितिक पदचिन्ह यानी उस वर्ष के लिए मानवता की मांग से विभाजित करके तथा 365 से गुणा करके एक वर्ष में दिनों की संख्या की गणना द्वारा की जाती है।
Global Footprint Network की बात करें तो इसकी स्थापना 2003 में हुई थी और ये मूल रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका, बेल्जियम और स्विट्जरलैंड में स्थित एक स्वतंत्र थिंक टैंक है। ये उन तीन देशों में से प्रत्येक में एक धर्मार्थ गैर लाभकारी संगठन के रूप में स्थापित किया गया था। इसकी प्रमुख रणनीति मजबूत पारिस्थितिक पदचिन्ह डेटा उपलब्ध कराना है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत और नेपाल के बीच सीमा बनाती है? काली नदी यानी शारदा नदी, तीस्ता नदी, उमंगोट नदी या फिर सुबनसिरी नदी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, काली नदी। काली नदी काला पानी से भारत और नेपाल दोनों देशों का सीमांकन करती है, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। काली नदी जिसे महाकाली, काली गंगा या शारदा के नाम से भी जाना जाता है, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होती है। इस नदी का उद्गम उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में काला पानी नामक स्थान से होता है। काला पानी क्षेत्र भारतीयों के एक तीर्थ स्थल के रूप में जाना जाता है। अपने ऊपरी मार्ग पर यह नदी नेपाल के साथ भारत की निरंतर पूर्वी सीमा बनाती है। फेनी नदी का उद्गम दक्षिण त्रिपुरा जिले से होता है तथा ये सबरूम शहर से बहती हुई बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जबकि तीस्ता नदी सिक्किम तथा पश्चिम बंगाल से होकर असम में ब्रह्मपुत्र नदी यानी बांग्लादेश में जमुना नदी में विलय हो जाती है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित है? यहाँ दो युग्म दिए गए हैं, बाईं ओर हाथी रिजर्व हैं और दाईं ओर उनसे संबंधित राज्य हैं। तो ऑप्शंस हैं A Sonitpur Punjab, B Intanki Nagaland, C Anamudi Tamil Nadu या फिर डी श्री विलीपुथुर आंध्र प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। हाथी परियोजना एक केंद्र प्रायोजित योजना है। इसे हाथियों, उनके आवास तथा गलियारों की सुरक्षा के लिए फरवरी उन्नीस सौ बयानवे में आरंभ किया गया था। प्रमुख हाथी रिजर्व की बात करें तो Sonitpur Tiger Reserve अरुणाचल प्रदेश और असम के पूर्वी पहाड़ी जंगल में स्थित है। इंटंकी वन्यजीव अभ्यारण्य नागालैंड के कोहिमा में स्थित है, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। अनामुडी केरल के एर्नाकुलम जिले और इडुक्की जिले में स्थित एक पर्वत है एवं ये पश्चिमी घाट और दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। वहीं ग्रिजल्ड गिलहरी वन्यजीव अभ्यारण्य यह संक्षिप्त में जी एस डब्ल्यू एस, जिसे श्री विलुपुथुर वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में भी जाना जाता है, तमिलनाडु में स्थित है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Minjar Mela किस राज्य में आयोजित किया जाता है? हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, केरल में या फिर कर्नाटक में? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए हिमाचल प्रदेश। दरअसल हाल ही में प्रधानमंत्री ने मन की बात प्रोग्राम में एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत एकता की भावना को बढ़ावा देने में पारंपरिक मेलों के महत्व पर प्रकाश डाला। इस दौरान उन्होंने हिमाचल प्रदेश में चंबा के Minjar Mela का जिक्र किया, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। हाल ही में इस मेले को केंद्र सरकार द्वारा अंतर दर्जा देने की भी घोषणा की गई है। दरअसल मक्के के पौधे के पुष्प क्रम को मिंजर कहते हैं। जब मक्के पर फूल खिलते हैं तो Minjar Mela मनाया जाता है और इस मेले में देश भर से पर्यटक हिस्सा लेने आते हैं। Minjar Mela 935 ईस्वी में त्रिगर्त यानी कांगड़ा के शासक पर चंबा के राजा की विजय के उपलक्ष्य में हिमाचल प्रदेश के चंबा घाटी में मनाया जाता है। ये मेला श्रावण मास के दूसरे रविवार को आयोजित किया जाता है। इस मेले की घोषणा के समय मिंजर का वितरण किया जाता है, जो पुरुषों और महिलाओं द्वारा समान रूप से पोशाक के कुछ हिस्सों पर पहने जाने वाली रेशम की लटकन है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। संविधान के कौन से भाग में समान नागरिक संहिता की बात कही गई है? ए भाग तीन में, बी भाग चार में, सी भाग चार क में या फिर डी भाग नौ में। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी भाग चार। हाल ही में कानून और कार्मिक संबंधी संसद की स्थायी समिति ने गोवा की एक समान नागरिक संहिता की समीक्षा की है। गोवा भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जहां एक समान नागरिक संहिता लागू है। संविधान के भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत यानी डीपीएसपी के अंतर्गत अनुच्छेद चवालीस में समान नागरिक संहिता की बात कही गई है, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। अनुच्छेद चवालीस के अनुसार राज्य अपने नागरिकों के लिए भारत के पूरे क्षेत्र में एक समान नागरिक संहिता प्रदान करने का प्रयास करेगा। समान नागरिक संहिता पूरे देश के लिए एक समान कानून के साथ ही सभी धार्मिक समुदायों के लिए विवाह, तलाक, विरासत, गोद लेने आदि कानूनों में भी एकरूपता प्रदान करने का प्रावधान करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी नहीं है? A golden mahseer, B Indian nightjar, C spoonbill या फिर डी Godavan. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A golden mahseer. Golden mahseer तेजी से बहने वाले पानी तथा विशाल जलाशयों और झीलों में पाई जाने वाली मछली है, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर है। Golden mahseer मछली भारत में हिमालय की तलहटी, सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र घाटियों, कावेरी, ताम्रपर्णी और कोसी आदि नदियों में पाई जाती है। महाशीर को मछलियों के बीच बाघ के रूप में भी जाना जाता है। इसे आईयूसीएन ने लुप्तप्राय स्थिति की श्रेणी में रखा है। इस मछली का अस्तित्व मीठे पानी के पारिस्थितिकी तंत्र के स्वास्थ्य का सूचक है। वहीं Indian Nightjar की बात करें तो ये पक्षी दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया में खुली भूमि में पाया जाता है। इसे आईयूसीएन में लीस्ट कंसर्न श्रेणी में रखा गया है। वहीं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड या जीआईबी चम्मच जैसी चोंच वाला एक प्रवासी पक्षी है, जबकि Godavan भारत में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड यानी जीआईबी को सोन चिड़ैया के नाम से भी जाना जाता है, जबकि राजस्थान में इसे Godavan के नाम से जाना जाता है। ये राजस्थान का राजकीय पक्षी है और मुख्यतः भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाने वाला एक विशाल पक्षी है तथा विश्व में पाए जाने वाली सबसे बड़ी उड़ने वाली पक्षी प्रजातियों में से एक है। चलिए बढ़ते हैं आज के दसवें और अंतिम प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन भारत के सभी एटीएम्स को जोड़ता है? ए भारतीय बैंक एसोसिएशन, बी राष्ट्रीय प्रतिभूति निक्षेप लिमिटेड यानी एनएसडीएल, सी भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम यानी NPCI, या फिर डी भारतीय रिजर्व बैंक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रीय वित्तीय स्विच यानी एनएफएस भारत में साझा स्वचालित टेलर मशीनों यानी एटीएम्स का सबसे बड़ा नेटवर्क है। एनएफएस बैंकों के एटीएम्स के इंटरकनेक्टेड नेटवर्क द्वारा नागरिकों को किसी भी बैंक के एटीएम के माध्यम से लेन देन की सुविधा उपलब्ध कराता है। इसे 2004 में देश में एटीएम को इंटरकनेक्ट करने और सुविधा बैंकिंग को बढ़ावा देने के लक्ष्य के साथ Institute for Development and Research in Banking Technology संक्षिप्त में आईडीआरबीटी द्वारा विकसित किया गया था। इसे 14 दिसंबर 2009 को NPCI ने आईडीआरबीटी से ले लिया था। अब इसे National Payments Corporation of India यानी NPCI द्वारा चलाया जाता है, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। National Payments Corporation of India की बात करें तो ये देश में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के लिए एक समग्र संगठन है। इसे कंपनी अधिनियम 1956 की धारा 25 के प्रावधानों के तहत गैर लाभकारी संगठन के रूप में शामिल किया गया है। इसे भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई और भारतीय बैंक संघ यानी आईबीए द्वारा भारत में भुगतान एवं निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के प्रावधानों के तहत भुगतान और निपटान अवसंरचना के विकास हेतु स्थापित किया गया है। NPCI के कुछ प्रमुख पहले हैं एकीकृत भुगतान प्रणाली यानी यूपीआई, भीम ऐप, तत्काल भुगतान सेवा संक्षिप्त में आईएमपीएस, भारत बिल भुगतान प्रणाली यानी BBPS, National Automated Clearing House यानी एनएसीएच आदि। चलिए बारी है आज के अभ्यास प्रश्न की। तो हमारा क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, नारा किसने दिया था? ऑप्शंस हैं A Bal Gangadhar Tilak, B Lala Lajpat Rai, C Vipin Chandra Pal या फिर डी सुभाष चंद्र बोस। तो इस प्रश्न का उत्तर कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद।
PCS परीक्षाओं से जुड़ी हर ज़रूरी जानकारी के लिए हमने शुरू किया है एक नया कार्यक्रम साइंस दिस वीक। ये कार्यक्रम हर रविवार दोपहर 12 बजे Drishti PCS चैनल पर प्रसारित होता है।